नमस्कार दोस्तों मैं रमेश सिंग स्वागत करते हूं आप सभी का एक बर फिर से RMS लाइब लंडिंग में और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूटूब की और जानेंगे यूटूब के पांच बड़े और नए यूजफुल अपडेट्स के बारे में त यूटूब पर रेगुलर वीडियो देखते हैं तो आपको यूटूब के नए अपडेट्स के बारे में पता होना चाहिए और दोस्तों अगर आप नहीं जानते हैं तो इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा इसलिए दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखना और अगर को अपडेट करने के बाद जैसे आप यूटूब एप को ओपन करेंगे इस तरह से होम पेज में ही आप टॉप लेफ्ट कॉर्णर में सौर्ट का यह ऑप्सन देख सकते हैं तो गाइस यह नया फीचर यूटूब ने एड़ किया है और सौर्ट के इस ऑप्सन पर क्लिक करके अलग अलग यूजर्स की वीडियो को देख सकते हैं जैसे तरह से यांप भी आप टिक टॉक जैसी वीडियो को देख सकते हैं इसी तरह से आप भी टिक टॉक open करके video screen में उपर की तरफ swap करेंगे तो इस तरह से video full screen में play होना start हो जाएगी और friends अब आपको इसे वापस normal mode में करना है तो इस तरह से आपको नीचे की तरफ swap करना है और स्वैप करते ही वीडियो नॉर्मल मोड में आ जाएगी अब जो तीसरा और चौथा अपडेट है दोस्तों वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से आप वीडियो स्कीन पर टच करेंगे तो autoplay और subtitle CC का option आपको वीडियो स्कीन में ही मिल जाएगा पहले autoplay का option नीचे comment section के आसपास होता था और subtitle CC का option उपर 3 dots पर click करके देख सकते थे लेकिन अब वीडियो स्कीन में ही आपको यह दोनों options मिल जाएगे अब अगर आप autoplay को on करना चाते हैं तो इस तरह से आपको इस toggle button को on करना है जिसके बाद यह वीडियो end होने के बाद next video automatically play हो जाएगी इस तरह से यहाँ पर CC के इस option को enable करके आप वीडियो में subtitle enable कर सकते हैं यानि कि जिन वीडियो में subtitle add होगा और यहाँ पर आप तो CC पर click करेंगे तो वीडियो के bottom side से captions लिखे हुए आना शुरू हो जाएंगी आपने बहुत सी वीडियो देखे होंगी जिन भे नीचे से वीडियो के dialogue लिखे हुए आते हैं इसी तरह से आप वीडियो प्ले करके CC के इस option को enable करके captions को देख सकते हैं अब जो पांचवा अपडेट है दोस्तों इसके लिए यहाँ पर आपको टॉप राइट कॉर्णर में अपने profile icon पर click करना है जिसके बाद इस तरह से कुछ options आएंगे तो यहाँ पर आपको settings पर click कर आप यहाँ पर available था और इसको on करके आप YouTube को close करने का reminder set कर सकते हैं यहाँ पर आप जितने भी hours या जितने भी minute set करेंगे उस time के according frequently आपको reminder मिल जाएगा यही पर दोस्तों आप यह new update देख सकते हैं remind me when it's bad time तो guys अब आप YouTube चलाते time bad time reminder set कर सकते हैं जैसे आप यहाँ पर इस toggle button को on करेंगे इस तरह से क्यों pop up आएगा तो guys यहाँ पर आप अपना bad time set कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर already 11 pm से लेकर 7 am का time set है तो अगर आपका सोने का time भी same है तो आप इसे enable कर सकते हैं otherwise आप इस finish my video to show the reminder का option आप देख सकते हैं तो अगर इसके check box पर टिक लगा हुआ है तो reminder time में आप कोई video देख रहे होंगे तो वो वीडियो जब तक finish नहीं हो जाती है तब तक आपको reminder नहीं मिलेगा अगर आप ऐसा नहीं चाहते तो इस check box को आप unchecked भी कर सकते हैं finally यहाँ पर आपक time reminder set हो जाएगा और अगर आप reminder time पर YouTube चला रहे हैं तो आपको bad time reminder सो हो जाएगा कि अब आपका सोने का time हो गया है तो यह थे दोस्तों YouTube के 5 interesting updates I hope आपको काफी पसंद आये होंगे दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like और share जरूर करना और चैनल पर नहीं है तो हम subscribe करके bell icon press जरूर कर देना तो मिलता हूं दोस्तों आपको next video में तब तक के लिए take care and Jai Hind